भिलाई के सिविक सेंटर में स्थित अर्जुन रथ परिसर की तस्वीर शीघ्र बदलने वाली है। भव्य और आकर्षक रूप में अर्जुन रथ परिसर नजर आएगा और परिसर का कायाकल्प होगा। इसके लिए युद्ध स्तर पर विकास एवं सौंदर्यीकरण कार्य किया जा रहा है।
भिलाई सिविक सेंटर स्थित अर्जुन रथ परिसर में चल रहे सौंदर्यीकरण कार्य का जायजा लेने महापौर नीरज पाल और निगम आयुक्त रोहित व्यास सिविक सेंटर पहुँचे और उन्होंने अर्जुन रथ परिसर में किए जा रहे विकास तथा सौंदर्यीकरण के कार्य को देखा। उन्होंने उपस्थित अधिकारी एवं एजेंसी को निर्देश देते हुए कहा कि गुणवत्ता को ध्यान में रखते हुए तेज गति से कार्य करें। इसके लिए संसाधन बढ़ाकर जो काम समानांतर किए जा सकते हैं उन्हें करते हुए शीघ्र कार्यों को पूर्ण करते चलें। महापौर एवं आयुक्त ने पूरे परिसर का निरीक्षण किया तथा किए जा रहे सभी कार्यों का उन्होंने बारीकी से अवलोकन कर अधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिए। अर्जुन रथ परिसर में महापौर निधि से स्वीकृत करोड़ों की लागत से विकास एवं सौंदर्यीकरण का कार्य किया जा रहा है, जिसके तहत पानी निकासी के लिए नाली निर्माण, सुरक्षा घेरा के लिए बाउंड्री वॉल, अर्जुन रथ का विकास एवं सौंदर्यीकरण, परिसर के भीतर चलने के लिए पाथवे का निर्माण एवं आकर्षक गार्डनिंग तथा लैंडस्केपिंग, परिसर के बाहर भी पाथवे का निर्माण, आकर्षक व भव्य गेट के साथ ही विद्युतीकरण करते हुए प्रकाश की बेहतर व्यवस्था की जाएगी।
देखिए सिविक सेंटर स्थित अर्जुन रथ जो है वहाँ के परिसर का सौंदर्यीकरण और विकास कार्य किया जाएगा। इसके लिए माननीय महापौर जी और आयुक्त महोदय ने स्थल का निरीक्षण किया, कार्यों के अवलोकन उन्होंने किया और अधिकारियों को डेडलाइन फिक्स करते हुए, कार्यों के डेडलाइन फिक्स करते हुए व्यापक निर्देश दिए हैं। और शीघ्र अतिशीघ्र जो है सिविक सेंटर का जो अर्जुन रथ परिसर है वो अपनी भव्यता में नजर आएगा और अलग ही स्वरूप जो है वो देखने को मिलेगा। प्राइमरी पे जो अभी काम जो है वो स्टार्टिंग जो चल रहा है, बाउंड्री वाल का काम, लैंडस्केपिंग काम, प्रकाश व्यवस्था जैसी तमाम जो पेवर ब्लॉक हो गया, इस प्रकार की सारी चीज़ों को देखते हुए जो है वहाँ पे सौंदर्यीकरण और विकास का काम किया जा रहा है।
संयुक्त निरीक्षण के दौरान महापौर एवं आयुक्त ने अर्जुन रथ परिसर में होने वाले विकास तथा सौंदर्यीकरण के सभी कार्यों के लिए डेडलाइन फिक्स कर दी है, ताकि शीघ्र ही निर्माण कार्य पूर्ण होकर सभी को इसका लाभ मिलने लगे। ग्रैंड एशियन न्यूज के लिए भिलाई से SANTOSH SHARMA की रिपोर्ट।